जय हिंद, जोहार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel Study4Goals में आपका स्वागत है। मैं विकास मंडल। दोस्तों, मेरे द्वारा झारखंड हिस्ट्री का जो सीरीज चला जा रहा है उसका आज दूसरा क्लास है, जिसमें हम लोग देखेंगे झारखंड का ऐतिहासिक कालक्रम। ठीक है, इससे पहले फर्स्ट क्लास हो चुका है जिसमें हम लोग देखे थे क्या, झारखंड का परिचय। ठीक है, जिसमें हम लोग झारखंड के राजवंश के बारे में देखे थे, कौन कौन से राजवंश थे, नागवंश थे, आपका सिंहवंश था, चेरो वंश था, रक्सेल वंश था, और किन किन क्षेत्रों में ये राजवंश जो हैं वो शासन करते थे। ठीक है, तो जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनको मैं बता दूं कि वो सबसे पहले जाके फर्स्ट क्लास कर लें, उसके बाद सेकंड क्लास में आएँ। ठीक है, तो चलिए हम लोग देखेंगे आज झारखंड का ऐतिहासिक कालक्रम में क्या पढ़ेंगे हम लोग दोस्तों। तो हम लोग इसमें देखेंगे कि देखिए ऐतिहासिक कालक्रम क्या होता है, क्रोनोलॉजी। क्रोनोलॉजी वर्ड आप लोग बहुत सुने होंगे। क्रोनोलॉजी का मतलब हो गया आपका जाके घटनाएं एक लगातार जो घटती है, मतलब शुरू फिर क्या हुआ, फिर उसके बाद क्या हुआ, फिर उसके बाद क्या हुआ, फिर उसके बाद क्या हुआ, यानी एक सूचीबद्ध तरीके से जो घटनाएं घटती है उसको बोलते हैं क्रोनोलॉजी। ठीक है, तो झारखंड का भी हम लोग इसमें पढ़ेंगे क्या कि झारखंड जो है उसका निर्माण कैसे हुआ, फिर झारखंड में लोग कैसे आके बसे, जो जनजातियाँ थी यहाँ पे बत्तीस तरह की जो जनजातियाँ पाई जाती है झारखंड में, वो लोग यहाँ पे कब कब आए, कब बसे, किन के किन के साथ संघर्ष करना पड़ा। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि यहाँ पे पूरा पाषाण काल, नव पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, इन सब चीज़ टाइम में जो है यहाँ पे क्या क्या हुआ करता था, यानी किसके किसके अवशेष प्राप्त हुए हैं जो म्यूजियम में रखे गए हैं। उसके बाद हम लोग देखेंगे इसमें क्या है कि अलग अलग कालखंड में झारखंड को किन किन नामों से जाना जाता है, जैसे ऐतरेय ब्राह्मण में क्या बोला जाता था, महाभारत के समय क्या बोला जाता था, प्रयाग प्रशस्ति में क्या लिखा गया है झारखंड के बारे में, आपका जाके अशोक के शिलालेख में झारखंड का वर्णन किस रूप में किया गया है। तो इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग आज देखेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए वीडियो को वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, आप, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। और जिनको लगता है कि झारखंड का हिस्ट्री बहुत टफ है समझना, याद नहीं रख पाते हैं, तो उनको मैं बता दूं कि आप पहले ज्योग्राफी पढ़िए। मेरे हम जो ज्योग्राफी का क्लास अभी तक करवा चुके हैं, जितने भी सोलह लेक्चर आपको मिल जाएंगे यूट्यूब पे मेरे द्वारा, V.K Mandal Sir के द्वारा, या फिर Study4Goals करके आप सर्च मारिएगा ज्योग्राफी, आपको मिल जाएगा यूट्यूब पे। अब ज्योग्राफी कंप्लीट करने के बाद उसके बाद हिस्ट्री आइए, आपको देखिएगा कि एक ज़रा भी कहीं भी परेशानी नहीं होगी कोई भी चीज़ समझने में। ठीक है, तो चलिए आज का क्लास हम लोग आगे बढ़ाते हैं। तो हम लोग देखते हैं आज के क्लास में झारखंड का कालक्रम, क्रोनोलॉजी ऑफ झारखंड। ठीक है दोस्तों, तो देखिए कालक्रम में हम लोग देखेंगे दो चीज़ें देखेंगे इसमें, एक हो गया भौगर्भिक काल, एक हो गया ऐतिहासिक काल। भौगर्भिक काल जो हो गया ये आपको हम जो झारखंड का हिस्ट्री जो पढ़ा चुके हैं उसमें सेकंड चैप्टर में आपको बताए थे भौगर्भिक इतिहास झारखंड का, और थर्ड चैप्टर में धरातलीय स्वरूप। ठीक है, तो वो आप यूट्यूब पे जाके, जो लोग नहीं किए हैं वो यूट्यूब पे जाके कर लेंगे। इसमें हम लोग देखे थे कि क्या है कि पृथ्वी जब बना था, ठीक है, उसके बाद फिर आपका जो है अलग अलग लैंड जो है अलग अलग महाद्वीप का निर्माण कैसे हुआ, कैसे टेथिस सागर के पास जो है गोंडवाना लैंड जाके टकराया, और वहाँ पे फिर आपका क्या बना, हिमालय का निर्माण हुआ। हिमालय का उत्थान के दरमियान छोटा नागपुर पठार में जो भूगर्भिक हलचल हुआ, फिर कैसे नेतरहाट की पहाड़ियाँ बनी, कैसे रांची का पठार का हाइट बढ़ा 2000 फीट, कैसे आपका हजारीबाग पठार बना, तो इन सब चीज़ों के बारे में, दामोदर नदी का कैसे मतलब उसका स्टार्ट हुआ, तो इन सब चीज़ों के बारे में मैंने ज्योग्राफी में बता चुका हूँ चैप्टर टू चैप्टर थ्री में, उसको आप देख लेंगे। अब लोग अब हम लोग आते हैं हिस्ट्री में।
हिस्ट्री में हम लोग देखेंगे ऐतिहासिक काल में क्या देखेंगे कि जब होमोसेपियंस का उद्भव हुआ। होमोसेपियंस कहने का मतलब हो गया दोस्तों कि देखिए पृथ्वी का तो पहले क्या था, आग का गोला था। आग का गोला होने के बाद फिर क्या हुआ, धीरे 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 आपका जाके जो भी आपका होता था, जैसे हाइड्रोजन हो गया, हीलियम हो गया, ये खत्म हो गया, तो फिर वो धीरे धीरे जमने स्टार्ट, यानी कि वो आपका जाके क्या हिमखंड बन गया। हिमखंड करने का मतलब हो गया बहुत ज़्यादा ठंड हो गया, यानी कि आपका यहाँ पे बर्फ़ वगैरह जम गया। फिर धीरे धीरे यहाँ का पृथ्वी का वातावरण धीरे धीरे गर्म होते गया और गर्म होते गया तो फिर यहाँ पे आपका जीव का उत्पन्न हुआ, जीव उत्पन्न हुआ, समुद्री जीव उत्पन्न हुआ, उसके बाद फिर धीरे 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 और बहुत सारे जीव उत्पन्न हुए। उसी प्रकार आपका क्या यहाँ पे मानव का भी उद्भव स्टार्ट हुआ। तो मानव का जो उद्भव स्टार्ट हुआ, तो मानव का जो स्पीसीज जो होता है, जो जाति है, वो उसका क्या नाम है, होमोसेपियंस। ठीक है दोस्तों, तो होमोसेपियंस का उद्भव यानी कि इस पृथ्वी पे मानव जाति का उद्भव कब हुआ है, आज से 10 लाख वर्ष पूर्व हुआ है। ठीक है, यानी होमोसेपियंस जब यहाँ पे उद्भव हुआ यानी बनना स्टार्ट हुआ मानव जनजाति, तो आज से कम 10 लाख वर्ष पूर्व से हुआ है। ठीक है, तो देखिए, तो मानव जनजाति का, मानव जाति का जो है उद्भव हुआ होगा तभी तो आगे हम लोग देखेंगे इसके बारे में कि जो आपका मानव का इतिहास क्या रहा है, कैसे वो लोग जो है कहाँ पे रहते थे, जैसे गुफा में रहते थे, कैसे आग का आविष्कार हुआ, पहिए का आविष्कार हुआ, पशुपालन हुआ, फिर कृषि हुआ, फिर धीरे धीरे कालांतर कालांतर समय तो समय समय टू समय तांबे की खोज हुआ, लोहे की खोज हुआ, कांसा का खोज हुआ, और फिर धीरे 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 गाँव बसा, बस्ती बसा, शहर बसा, और फिर धीरे धीरे साइंस एंड टेक्नोलॉजी आया और वर्तमान में आज हम लोग यहाँ तक पहुँच चुके हैं। तो ये हो गया आपका क्या, क्रोनोलॉजी। ठीक है, आगे अब हम लोग देखते हैं ऐतिहासिक काल में जो है, इसको भी दो भागों में बांटा गया है। ठीक है, ऐतिहासिक जो पीरियड है आपका टाइम जो है, इसको भी दो भागों में बांटा गया। ठीक है, एक हो गया आपका प्राग ऐतिहासिक काल और एक हो गया ऐतिहासिक काल। देख अब देखिए, प्राग ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल, इन दोनों में ज़्यादा खास अंतर नहीं है। एक होता है अलिखित स्रोत, यानी कि जिसका कोई लिखित साक्ष्य ना हो, ठीक है, और एक हो गया आपका लिखित साक्ष्य। ठीक है दोस्तों, कहने का मतलब ये हुआ कि मानव द्वारा जो जो भी कार्य किए गए, ठीक है, यानी मानव का जो विकास हुआ, उद्भव हुआ, तो उनके द्वारा क्या क्या किया गया, नहीं किया गया, उसके लिए अगर कोई लिखित साक्ष्य नहीं है तो उसको प्राग ऐतिहासिक काल का बोला जाता है। और आपका अगर कोई लिखित साक्ष्य है, जैसे कि आपका लिखित साक्ष्य में क्या आ जाता है, जैसे शिलालेख हो गया, ठीक है, शिलालेख में अपनी भाषा में लिखा होगा, अभिलेख हो गया, ठीक, उसके बाद देखिए शिलालेख हो गया, कोई आपका जाके दीवार वगैरह में बनाया है, अभिलेख हो गया, जैसे कहीं पे भी अगर आपका लिखा हुआ हो ताम्रपत्र वगैरह या फिर किसी भी चीज़ में लिखा हुआ जो जैसे सिंधु घाटी सभ्यता का अपना लैंग्वेज में लिखा होगा, फिर आपका गुप्त काल, मौर्य काल अपना लैंग्वेज में लिखा होगा, जैसे अशोक के शिलालेख पाए गए हैं, तो उन शिलालेखों का जब अध्ययन किया गया है पुरातत्व विभाग के द्वारा या फिर आपका इतिहासकार के द्वारा, तो उन लोगों ने उसका अध्ययन करने के बाद फिर सारी चीज़ें बताया है कि उस टाइम जो है गुप्त काल में क्या हुआ करता था, मौर्य काल में क्या हुआ करता था, आपका जाके जैसे कि बौद्ध धर्म हो गया, जैन धर्म हो गया, तो बहुत तरह से रिलेटेड जो है ये सब चीज़ें, जैसे हो गया आपका ग्रंथ लिखा हुआ है, ठीक है, तो ग्रंथ वगैरह से भी जैसे जानकारी पता हो जाती है कि पहले क्या-क्या चीज़ें हुआ करती थी, ठीक है। और इसमें क्या होता था कि इसमें जैसे कोई चीज़ पाया जाता है, जैसे हो गया आपका, जैसे कोई, जैसे कुल्हाड़ी पाया गया, कोई कुल्हाड़ी पाया गया तांबा का, सपोज that, तो कार्बन डेटिंग के माध्यम से, सी फोर्टीन कार्बन डेटिंग के माध्यम से इसका अनुमान लगाया जाता है। इससे पता लगाया जाता है कि ये कितना वर्ष पुराना है, तो पता चला कि ये आपका पाँच लाख वर्ष पुराना है, ठीक है, या फिर पाँच हज़ार वर्ष पुराना है, पहले का है, ठीक। तो उसमें ये अनुमान लगाया जाता है कि पाँच हज़ार वर्ष पूर्व या फिर पाँच लाख वर्ष पूर्व ये कुल्हाड़ी पाया गया। इसका मतलब उस टाइम तांबे की खोज हो चुकी थी, तभी तो तांबे का कुल्हाड़ी पाया गया है। तो ऐसे अनुमान करके ये चीज़ें लगाया गया। इसका कोई लिखित स्रोत नहीं है। कार्बन सी फोर्टीन जो है इसके द्वारा जो होता है क्या, कार्बन डेटिंग के द्वारा क्या किया जाता है कि किसी भी चीज़ का उम्र तय किया जाता है कि वो कितना वर्ष पुराना है, ठीक है। तो उससे वो चीज़ का पता लगा के ये अनुमान लगाया जाता है कि उस समय जो है तांबे का आविष्कार हो चुका था, कुल्हाड़ी है तो इसका मतलब है कि इसके लिए वो औजार का इस्तेमाल करता था। और सारी चीज़ें हैं जैसे कि पत्थर के औजार हैं, तो वही प्रोसेस है। इससे लगाया जाता था कि उस समय जो है, मान लो कि आज से पाँच लाख वर्ष पहले पत्थर के औजार पाए गए, कहने का मतलब हो गया वो चीज़ है, उसका कार्बन डेटिंग से पता चला कि वो पाँच लाख वर्ष पुराना है। तो पता चला कि वो उस समय में क्या है कि पत्थर के औजार थे, ठीक है, मृदभांड पाया गया। तो अगर पता चला कि वो आपका दो लाख वर्ष पुराना है, तो पता चला कि दो लाख वर्ष पहले मृदभांड हुआ करता था, यानी लोग मिट्टी के बर्तन भी यूज़ करते थे, ठीक है। जैसे सिंधु घाटी सभ्यता में आपका नर्तकी का मूर्ति पाया गया, तो इसका मतलब क्या समझते हैं आपकी नर्तकी का मूर्ति पाया गया, तो इसका मतलब वहाँ पे नृत्य वगैरह भी हुआ करता था, ठीक है। शिल्पकार लोग भी थे, यानी अच्छी अच्छी मूर्तियाँ भी बनाते थे, ठीक है दोस्तों। तो ऐसे में आप देखिए नर्तकी का मूर्ति है, वो आभूषण वगैरह भी जड़ा हुआ होगा, तो इससे पता चलता है कि किस किस प्रकार के वो आभूषण भी पहनते थे। तो ये सब चीज़ें प्राप्त होती है। तो इसको हम लोग जिसके लिए कोई लिखित साक्ष्य नहीं है, अनुमान के तौर पे लगाते हैं, चीज़ें पाते हैं, उससे क्या होता है कि अनुमान लगाते हैं कि हाँ ये ये चीज़ें उस टाइम हुआ करती थी, तो उसको प्राग ऐतिहासिक काल कहते हैं। और जिसमें लिखित साक्ष्य है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ऐतिहासिक काल, ठीक है। दोनों का टाइम पीरियड सेम है, ये भी आपका होमोसेपियंस के बाद का है, ठीक है दोस्तों, होमोसेपियंस के उद्भव के बाद का लेके एक हज़ार ईसा पूर्व तक का ये कार जो इसका कालक्रम है, ठीक है। और इसका क्या है, होमोसेपियंस के बाद तक का लेके अभी तक, क्योंकि अभी तक हम लोग का ये है, ठीक है, यानी वर्तमान तक का ये है ऐतिहासिक काल। समझ में आ गया दोस्तों, प्राग ऐतिहासिक। देखिए इसको याद करने का कोई ज़रूरत नहीं है, ये एग्जाम में कभी नहीं पूछे जाएंगे कि आपका प्राग ऐतिहासिक काल क्या है, ऐतिहासिक काल क्या है, हिस्टोरिकल टाइम क्या है, ये सब चीज़ें नहीं, बस ये आपको मैंने समझाने के लिए सिर्फ बताया ताकि आपको आने वाली चीज़ें जो है आसानी से और समझ में आ जाए, ठीक है, इसलिए इसको लिखने का कोई ज़रूरत नहीं है। अब आगे हम लोग देखते हैं दोस्तों, देखिए अब यहाँ से मेन चीज़ें स्टार्ट होती है। प्राग ऐतिहासिक काल के बारे में बताएं कि कोई लिखित साक्ष्य नहीं है बल्कि पूर्णतः पुरातात्विक साक्ष्यों पर निर्भर है, ठीक है दोस्तों। और ये क्या है, दस लाख बीसी यानी कि बिफोर क्राइस्ट, यानी ईसा पूर्व से लेकर आपका का एक हज़ार बीसी यानी कि एक हज़ार ईसा पूर्व तक के काल को क्या बोलते हैं, प्राग ऐतिहासिक काल। ऐतिहासिक काल किसको बोलते हैं, देखिए ये भी होमोसेपियंस ही है। होमोसेपियंस का उद्भव कब हुआ था, दस लाख ईसा पूर्व के आसपास, यानी वर्ष के आसपास हुआ था, ठीक है। तो देखिए तो यहाँ पे ऐतिहासिक काल भी है तुम्हारा, होमोसेपियंस का उद्भव के बाद का काल, ये भी तुम आपका दस लाख बीसी के बाद का काल जो है यही है। अब देखिए ये जो है ऐतिहासिक काल को बताया था जिसमें लिखित या फिर प्रत्यक्ष स्रोत का काल को क्या बोलते हैं, ऐतिहासिक काल बोलते हैं। अब आते हैं हम लोग ये दोनों में से प्राग ऐतिहासिक काल, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया आपको, एक बार बढ़िया से देख लेंगे, अगर नहीं समझ में आया तो एक बार क्रोनोलॉजी को समझ लीजिए। उसके बाद हम लोग आते हैं प्राग ऐतिहासिक काल में। प्राग ऐतिहासिक काल में हम लोग देखते हैं पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल, ठीक है दोस्तों। इसको याद करने का जरूरत नहीं है, खाली चीज़ें देखिए कि कैसे कैसे घटित हो रही है। प्राग ऐतिहासिक काल में हम लोग देखें कि प्राग ऐतिहासिक काल कहाँ से स्टार्ट होता है, दस लाख वर्ष पूर्व, ठीक है दोस्तों, से लेके आपका कहाँ एक हज़ार ईसा पूर्व तक, ठीक। अब देखिए इसमें जो है इसको तीन भागों में बांट दिया गया, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल। पूरा पाषाण काल का जो कालखंड है वो आपका कितना, दस लाख ईसा पूर्व से लेके ग्यारह हज़ार ईसा पूर्व तक का कोई भी चीज़ अगर आता है तो वो किसमें आता है, पूरा पाषाण काल में। ग्यारह हज़ार ईसा पूर्व से लेकर छः हज़ार ईसा पूर्व तक के काल को क्या बोलते हैं, मध्य पाषाण काल, ठीक है। और आपका छः हज़ार ईसा पूर्व से लेकर चार हज़ार ईसा पूर्व के काल को क्या बोलते हैं, नव पाषाण काल, ठीक है दोस्तों। अब देखिए पूरा पाषाण काल में क्या होता था कि उस टाइम लोग जो है शिकार करते थे, ठीक है। उस टाइम लोग क्या करते थे, शिकार पे ही अपना जीवन यापन व्यतीत करते थे। उस टाइम उन लोगों को कुछ नहीं पता था, क्यों? क्योंकि उस टाइम लोग गुफाओं में रहते थे। कहाँ रहते थे? गुफाओं में रहते थे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि झोपड़ी वोपड़ी बना के एक जगह पे लोग इकट्ठा होकर जैसे आज के टाइम में रहते हैं उस टाइप से नहीं रहते थे। गुफाओं में लोग रहते थे और खाने पीने के लिए वो लोग क्या करते थे, शिकार का प्रयोग करते थे। कोई भी चीज़ का, मांसाहारी चीज़ का शिकार कर लेते थे। तो जो शिकार होता था उसको आखेट बोला जाता था उस टाइम। क्या बोला जाता था? आखेट, ठीक है दोस्तों। और जो शिकारी लोग है उसको क्या बोला जाता है, आखेटक। उसके बाद देखिए वहाँ के लोग जो थे वो खाद्य संग्राहक थे। कहने का मतलब देखिए कि अगर गुफा में लोग रह रहे हैं तो ऐसा थोड़े ना था, क्योंकि वो ठंडा का समय था उस टाइम। ठंडा कहने का मतलब इतना ठंड है कि बाहर निकलना बहुत मुश्किल है, ठीक है। इसलिए लोग उस टाइम गुफा में रहते थे। उस टाइम हिमयुग चल रहा था, हिमयुग खत्म नहीं हुआ था, ठीक है दोस्तों। यानी कि बर्फ़ के वहाँ पे पहाड़ पहाड़ थे, चट्टान थे, तो बहुत ज़्यादा ठंड होती थी, इसलिए लोग गुफाओं में ही निवास करते थे, बाहर ज़्यादा नहीं आना जाना करते थे। तो ये लोग क्या करते थे, एक बार में ही निकलते थे, जितना शिकार हुआ हुआ उसको ले आके एक जगह पे इकट्ठा करते थे और जब तक भोजन खत्म नहीं हो जाता था तब तक वो लोग फिर बाहर नहीं निकलते थे। तो इसलिए उस टाइम के लोग क्या थे, खाद्य संग्राहक थे, ठीक है। वो लोग को देखिए आग के बारे में जानकारी थी, पूरा पाषाण काल में लोगों को आग के बारे में, आदिम जो मानव है उसको आग के बारे में जानकारी थी, लेकिन उसका उपयोग यानी उसका सदुपयोग के बारे में उन लोगों को जानकारी नहीं थी। कैसे? देखिए आग के बारे में इसलिए जानकारी थी क्योंकि कभी कभी क्या होता था कि जैसे आपका तड़ित झंझा आया या फिर घर्षण हुआ जंगल में पेड़ों के बीच में, तो क्या उससे आग लग जाता था। तो उस टाइम वो लोग आग को एज ए क्या राक्षस की तरह उसको ट्रीट करते थे, ठीक है ना। यानी कि उसको वो उपयोग के उसके बारे में उसको नहीं पता था, उसको लगता था कि ये जो चीज़ है बहुत भयानक चीज़ है जिससे वो लोगों को हानि होता था, क्योंकि आग आग पकड़ लेता था, जैसे जंगल में आग पकड़ लिया तो वो लोग के लिए तो एक तरह से हानिकारक चीज़ हो गया ना, क्योंकि उसमें क्या होता था कि अब जंगल का आग इतना भयानक होता है कि लोग उसको देख के ऐसे ही डर जाता है और वो लोग जंगल में ही निवास करते थे, गुफा में ही निवास करते थे, तो इससे क्या होता था कि वो लोग को पलायन करना पड़ता था एक जगह से, बहुत कैजुअलिटी भी हो जाती थी। इसलिए आग के बारे में उन लोग को जानकारी थी कि ये रोशनी देती है, गर्माहट देती है, लेकिन ये वो लोग के लिए प्रतिकूल है, यानी कि वो लोग के लिए उपयोग में नहीं है। तो उस टाइम उसके उपयोग के बारे में जानकारी नहीं थी। उसके बाद देखते हैं कि कृषि के बारे में भी वो लोग को जानकारी नहीं थी, ना ही पशुपालन के बारे में जानकारी थी। ठीक है दोस्तों, पशुपालन के बारे में भी कोई जानकारी नहीं थी उस टाइम। अब हिमयुग के कारण लोग जो है कहाँ पे गुफाओं में रहना पसंद करते थे, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखते हैं यहाँ पे क्या कि हजारीबाग से, अब देखिए ये तो हम बताएँ कि आपका पूरा पाषाण काल में लोग कैसे रहते थे। झारखंड से रिलेटेड एक चीज़ आया है कि हजारीबाग से पाषाणकालीन जो है वो मानव निर्मित पत्थर के औजार प्राप्त हुए हैं, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं? एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे आएँगे कि झारखंड के किस जिले से पाषाणकालीन मानव निर्मित पत्थर के औजार प्राप्त हुए हैं, तो क्या हो जाएगा आंसर? हजारीबाग हो जाएगा, ठीक है। या फिर हजारीबाग के हजारीबाग से किस प्रकार के पाषाणकालीन मानव निर्मित आपका जाके औजार प्राप्त हुए हैं, तो आपका क्या हो जाएगा? पत्थर के औजार प्राप्त हुए हैं, ठीक है दोस्तों। अब आते हैं मध्य पाषाण काल। तो मध्य पाषाण काल में देखिए अभी तक लोगों को सिर्फ आग के बारे में जानकारी हुई थी, लेकिन उपयोग के बारे में पता नहीं था। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ कि धीरे धीरे क्या हुआ कि चतुर्थ हिमयुग का अंत हो चुका था उस टाइम तक, जब मध्य पाषाण काल आया, यानी ग्यारह हज़ार वर्ष पूर्व से लेकर छः हज़ार वर्ष पूर्व, यानी कि पाँच हज़ार वर्ष का जो है आपका बीच में कार्यकाल रहा। तो इस दरमियान क्या हुआ था कि चतुर्थ हिमयुग का अंत हो चुका था और वातावरण क्या होने लगा था, धीरे धीरे गर्म होने लगा था, ठीक है दोस्तों। तो लोग क्या करने लगे, गुफा से बाहर आने लगे, ठीक है। वातावरण गर्म होने लगा तो लोग क्या होने लगे, गुफा से बाहर आने लगे। आप ही सोच के देखिए कि ठंडा का सीजन, जैसे अभी ठंडा का सीजन चल रहा है, तो अभी क्या होता है, गर्मी के दिन में आप बाहर में सो जाते हैं, लेकिन ठंडा के दिन में आप बाहर में नहीं सो पाते हैं। क्यों? क्योंकि ठंडे ज़्यादा लगती है और गर्मी के दिन में अगर आप बाहर में सोते हैं तो उतनी ज़्यादा आपको गर्मी नहीं लगती है। इसलिए जब ठंडा था तो लोग गुफा में रहना पसंद करते थे और उसके बाद क्या हुआ कि धीरे धीरे वातावरण गर्म होने लगा तो लोग गुफा से बाहर आने लगे और बाहर में रह के आपका जो जो भी आपका झुग्गी झोपड़ी, जो भी झोपड़ी टाइप का या फिर किसी भी प्रकार का अपना निवास स्थान बना के वहाँ पे लोग रहने लगे। तो लोग जब वहाँ पे रहने लगे तो पहले लोग क्या करते थे कि पशुओं को, तो पहले क्या होता था कि बाहर में जब शिकार करने जाते थे, गुफाओं से निकलते थे शिकार करने, तो जितना एक बार में शिकार कर लेते थे लेके आ जाते थे और जब तक भोजन चलता था तब तक शिकार करने नहीं जाते थे। जब बाहर में लोग रहने लगे तो ऑलरेडी वो लोग जंगल में रहने लगे, तो वहाँ पे जो भी शिकार होता था ऑलरेडी उसके पास अवेलेबल हो जाता था। तो इस वजह से क्या होने लगा कि जितना उसको चाहिए, मतलब एक दिन में जितना उसको भोजन चाहिए था सिर्फ उतना ही वो लोग शिकार करते थे, बाद बाकी क्या करे तो उसके बाद फिर क्या करने लगे, पशुओं को एक जगह इकट्ठा करने लगे और उसका पशुपालन स्टार्ट करने लगे। तो इसी तरह मध्य पाषाण काल में फिर क्या हो गया, पशुपालन का शुरुआत हो चुका था। ठीक है दोस्तों, समझ में आ गया कि पहले क्या लोग थे, शिकारी लोग थे, यानी भोजन को इकट्ठा करते थे। अब वो लोग गुफा से बाहर रहने लगे, तो गुफा से बाहर रहने लगे तो जंगल में रहने लगे, तो जंगल में ऑलरेडी सब पशु लोग वहीं पे रहता था। तो वो लोग अब देखो वो लोग बाहर में रहने लगे, तो बाहर में रहने लगे तो उतना ज़्यादा वो लोग को ज़रूरत भी नहीं था कि एक जगह इकट्ठा, जैसे पहले भोजन इकट्ठा करते थे तो अब भोजन को इकट्ठा नहीं करने लगा, जितना एक दिन में उसको खाने का ज़रूरत है उतना ही भोजन वो लोग शिकार करता था, बाद बाकी नेक्स्ट दिन शिकार करता था, क्योंकि ऑलरेडी अवेलेबल रहने लगा। तो फिर धीरे धीरे क्या करने लगा, पशुओं का वो लोग चराने लगा, यानी कि पशुपालन प्रक्रिया स्टार्ट हुई, ठीक है। उसके बाद फिर क्या हुआ, समय बीता, ठीक है, द आपका धीरे धीरे समय बीता। समय बीतने के बाद फिर पशुओं को जब एक जगह इकट्ठा करने लगे तो फिर पशुओं के मदद से उन लोगों ने फिर कृषि स्टार्ट करने कर दिया, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया आपको कि कैसे आपका जाके शिकार हुआ, शिकार के बाद पशुपालन हुआ और पैसे फिर आपका कृषि का शुरुआत हुआ, ठीक है दोस्तों। यानी कि आपका पहले लोग शिकारी थे, फिर पशुपालन आया मध्य पाषाण काल में, और नव पाषाण काल में क्या हुआ, कृषि का आविष्कार हुआ, ठीक है। और जब कृषि की शुरुआत हुई तो इसे क्या अनाज वगैरह उत्पादन होने लगा, ठीक है। तो अनाज वगैरह जब उत्पादन होने लगा तो फिर क्या हुआ कि जो आग के बारे में ये लोग को जानकारी थी, ठीक है ना, लेकिन इसके सदुपयोग के बारे में जानकारी नहीं थी वो लोग को, जो भी आदिम लोग थे। तो आग के बारे में फिर क्या हुआ, आग में क्या करने लगे, अनाज को पकाने लगे और उससे खाने लगे। जो अनाज वो लोग कच्चा खाता था उसको फिर बाद में क्या करने लगा, आग से पका के खाने लगा। तो इसी तरह फिर धीरे धीरे उसको आग की और सारी जानकारियाँ होने लगी। तो याद रखिएगा, पूरा पाषाण काल में क्या हुआ था, आग की जानकारी थी लेकिन इसके सदुपयोग के बारे में इसको जानकारी नहीं थी। लेकिन नव पाषाण काल आते आते इसके सदुपयोग के बारे में इसको जानकारी होने लगी कि आग जो है हमारे लिए खतरा नहीं है, ये हमारे लिए वरदान है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं कि नवपाषाण काल में कुंभकारी का प्रारंभ हो चुका था। कुंभकारी कहने का मतलब हो गया जैसे आपका हो गया मृदभांड वगैरह बनाना, यानी कि कुम्हार लोग जैसे बनाते हैं ना कि मिट्टी का बर्तन वगैरह, तो वही हो गया कुंभकारी, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग देखते हैं झारखंड में क्या है कि नवपाषाण काल में के जो है छोटा नागपुर प्रदेश से बारह हस्त कुठार पाए गए हैं, ठीक है दोस्तों, छोटा नागपुर प्रदेश से बारह हस्त कुठार पाए गए हैं, ठीक है। उसके बाद देखते हैं कि आपका चार हज़ार ईसा पूर्व के आसपास असुरों का आगमन जो है वो कहाँ पे झारखंड में हो चुका था, ठीक है। याद रहेगा कि असुरों का आगमन जो है झारखंड में कब हुआ था, चार हज़ार ईसा पूर्व के आसपास यहाँ पे हुआ था। और कब हुआ था, नवपाषाण काल में। आगे हम लोग देखते हैं कि नवपाषाण काल जब हम लोग देख लिए, नवपाषाण काल का जो था छः हज़ार ईसा पूर्व से लेके आपका कितना था, चार हज़ार ईसा पूर्व, ठीक है। उसके बाद आपका जैसे पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नवपाषाण काल खत्म हुआ, उसके बाद आता है धातु युग, ठीक है दोस्तों। धातु युग कहने का मतलब हो गया तुम्हारा जैसे तांबा की खोज हुई थी, कांसा की खोज हुई थी और लोहा की खोज हुई थी उस टाइम, ठीक है। तो इसको ध्यान से देखिए। देखिए सबसे पहले आता है आपका धातु युग में मानव द्वारा जो सबसे पहले उपयोग में लाई गई धातु कौन सी थी, तांबा, ठीक है। तो उस टाइम क्या होता था कि तांबा में जो है पत्थर के, तांबा और पत्थर का औजार था, दोनों मिल के बनाता था, इसलिए उसको क्या बोलते थे, ताम्रपाषाण काल इसको बोला गया है, ठीक है दोस्तों। इसका जो टाइम पीरियड है कितना, चार हज़ार ईसा पूर्व से लेकर तीन हज़ार ईसा पूर्व तक है, ठीक। यह काल जो है हड़प्पा पूर्व, हड़प्पा काल के दरमियान और हड़प्पा के पश्चात तीनों कालों से संबंधित है ताम्रपाषाण काल। आपको मैं बता दूं कि हड़प्पा काल का जो काल है वो पच्चीस सौ ईसा पूर्व से लेकर पंद्रह सौ ईसा पूर्व के आसपास का है, ठीक है दोस्तों। तो इसका मतलब क्या हुआ कि तांबा की खोज चार हज़ार के आसपास हुआ है। चार हज़ार के आसपास जब तांबा ईसा पूर्व के आसपास तांबा की खोज हुई है तो इसका मतलब क्या हो गया, हड़प्पा सभ्यता के पहले की खोज है ये, और उससे पहले खोज थी तो हड़प्पा सभ्यता के दरमियान भी रहेगी और इसके बाद भी रहेगी। इसलिए तांबा का क्या बोला जाता है कि ये जो है तीनों काल में पाया जाता है, ठीक है।
उसके बाद हम लोग देखते हैं कि पत्थर के साथ साथ तांबे का प्रयोग प्रारंभ होने के कारण इस काल को ताम्रपाषाण काल कहा गया है, ठीक है। मानव द्वारा प्रयोग की गई प्रथम धातु कौन सी थी? तांबा थी। झारखंड में इस काल का केंद्र बिंदु कहाँ था? सिंहभूम क्षेत्र, ठीक है। दोस्तों बता दें कि सिंहभूम क्षेत्र जो है आज के टाइम में क्या है, पश्चिमी सिंहभूम, पूर्वी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां वाला क्षेत्र को क्या बोला जाता है? सिंहभूम क्षेत्र बोला जाता है। अगर आप झारखंड का मैप देखेंगे, ऐसे करके झारखंड का मैप है लगभग ऑलमोस्ट, तो ये वाला एरिया क्या है? सिंहभूम, ठीक है दोस्तों, ये वाला एरिया क्या है? सिंहभूम है। तो इस एरिया केंद्र था उस टाइम, कब? जब आपका ताम्रपाषाण काल का समय का, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कि अब देखिए तांबा से जो औजार बनाया जाता था तो कौन लोग बनाते थे यहाँ पे, तो असुर हो गया, बिरहोर हो गया, बिरजिया जनजाति खानों से अयस्क निकालकर उसे गलाकर उपकरण बनाने की कला से परिचित थे, ठीक है। तो ये तीन जनजाति जो है झारखंड में कितनी जनजातियाँ पाई जाती हैं? बत्तीस जनजाति पाई जाती है। उसमें से असुर, बिरहोर और बिरजिया जो है ये तीन जनजातियाँ जो थी वो क्या करती थी, जो है तांबा से औजार वगैरह बनाने की कला से परिचित थे। झारखंड के कई स्थानों से तांबे की कुल्हाड़ी प्राप्त हुई है। हजारीबाग के बाहर गंडा, ठीक है दोस्तों, हजारीबाग के कहाँ से? हजारीबाग के बाहर गंडा से तांबे की उनचास खानों के अवशेष प्राप्त हुए हैं, ठीक है। याद रखिएगा हजारीबाग के कौन से जगह पे? बाहर गंडा। बाहर गंडा से कितने? उनचास खाने किसकी? तांबे की प्राप्त की हुई है, ठीक है। और सर्वप्रथम देखिए तांबे का सर्वप्रथम जो खोज हुआ था, आविष्कार हुआ था, कहाँ पे होता है? मेसोपोटामिया, ठीक है। मेसोपोटामिया किसको बोलते हैं? आज के टाइम में इसको बोलते हैं हम लोग क्या, ईरान और इराक वाला जो और सीरिया वाला जो एरिया है उसको बोला जाता था मेसोपोटामिया। जिस तरह सिंधु घाटी सभ्यता थी उसी तरह आपका क्या था, मेसोपोटामिया जो है वहाँ पे एक सभ्यता थी, ठीक है। जो जैसे सिंधु घाटी आपका क्या पाकिस्तान, अफगानिस्तान, इंडिया वाला एरिया हो जाएगा, उसी तरह मेसोपोटामिया आपका क्या हो जाएगा, सीरिया, इराक, ईरान वाला एरिया हो जाएगा। अगर आप देखिएगा झारखंड का भारत का मैप देखिएगा, ये आपका हो गया भारत, इधर जो भी है, तो यहाँ हो गया पाकिस्तान आपका, ठीक है, और यहाँ हो गया अफगानिस्तान, और इससे थोड़ा सा आगे इधर आइएगा तो यहाँ आपको ईरान मिल जाएगा, ठीक है, यहाँ इराक मिल जाएगा और यहीं पे सीरिया आपका मिल जाएगा। तो ये जो एरिया है, ठीक है, ये एरिया क्या था, मेसोपोटामिया बोला जाता था, ठीक है, मेसोपोटामिया याद रहेगा आपको। अब आगे हम लोग देखते हैं दोस्तों कांस्य युग, ठीक है। आगे हम लोग क्या देखते हैं, कांस्य युग देखते हैं। कांस्य युग में ज़्यादा कुछ नहीं, इसमें देखिए क्या हुआ कि कांसा जो होता है, कांसा जो होता है वो आपका तांबा प्लस टीन, यानी कि इसमें क्या मिला गया, टीन मिला दिया, ठीक है, और उससे क्या बन गया, कांसा बन गया। तो इसका जो टाइम पीरियड है कितना, तीन हज़ार ईसा पूर्व से लेकर दो हज़ार ईसा पूर्व तक, ठीक है दोस्तों, कितना, तीन हज़ार ईसा पूर्व से लेकर दो हज़ार ईसा पूर्व तक, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या, इस युग में तांबे में टीन मिलाकर कांसा निर्मित किया जाता था जिससे तलवारें बनाई जाती थी, और छोटा नागपुर के असुर और बिरजिया जनजाति को कांस्य युग औजारों का प्रारंभ करता माना जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता का प्रारंभ इसी युग में हुआ है, ठीक है। आपको बताया था कि सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो कितनी, देखिए हड़प्पा सभ्यता और सिंधु घाटी सभ्यता है, हड़प्पा और सिंधु घाटी सभ्यता का एक ही नाम है, ठीक है ना, दोनों एक ही सभ्यता है। तो सिंधु घाटी सभ्यता का जो है वो स्टार्टिंग कब माना जाता है, पच्चीस सौ बीसी, यानी कि बिफोर क्राइस्ट, ईसा पूर्व, ठीक है, और ये पंद्रह सौ के आसपास तक रही थी, ठीक है।
उसके बाद हम लोग क्या देखते हैं, लो युग। लो युग जो है आपका 2000 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व तक के काल को क्या माना गया है, लो युग माना गया, ठीक है। विश्व फलक पर यह कहा जाता है कि लोहे की सर्वप्रथम खोज चौदह सौ ईस्वी में कहाँ पे हुई थी, ईसा पूर्व में कहाँ पे हुई थी, एशिया माइनर में, ठीक है। लेकिन इतिहासकार द्वारा झारखंड में इस युग का प्रारंभ 2000 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व तक माना जाता है, ठीक है। विश्व में कब माना जाता है, चौदह सौ ईसा पूर्व में, लेकिन झारखंड में उससे पहले हो चुका था 2000 ईसा पूर्व के आसपास, ऐसा इतिहासकार का मानना है, ठीक है दोस्तों। आगे हम लोग देखते हैं फिर कि झारखंड में लोहे से निर्मित औजारों का प्रारंभकर्ता किसको माना जाता है, असुर और बिरजिया को। देखिए कांसा का भी क्या है, असुर बिरजिया, और इधर असुर बिरजिया और बिरहोर है, ठीक है, याद रहेगा। असुर तथा बिरजिया ने उत्कृष्ट लोहे तकनीक का विकास किया है और झारखंड में निर्मित लोहे को इस युग में मेसोपोटामिया यानी आज का ईरान इराक वाला जो क्षेत्र है भेजा जाता था। देखिए यानी झारखंड का लोहा कहाँ भेजा जाता था, मेसोपोटामिया, ठीक है दोस्तों। आपको अगर आप यहाँ पे देखिए ये इंडिया हो गया, ठीक है, यहाँ पे झारखंड है आपका, ये एरिया क्या है झारखंड, और यहाँ पाकिस्तान हो गया, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे पाकिस्तान हो गया, यहाँ अफगानिस्तान हो गया, और मेसो ईरान इराक वाला एरिया ये हो गया। सोचिए यहाँ से उस टाइम लोहा भेजा जाता था मेसोपोटामिया, और वहाँ पे दामिश्क में जो है वहाँ पे है दामिश्क, ऐसे सीरिया की राजधानी क्या है दमस्कस, तो वही क्षेत्र है दामिश्क। तो यहाँ से जो है भेजा जाता था क्या, लोहा भेजा जाता था, झारखंड से आयात किया जाता था आपका मेसोपोटामिया सभ्यता में। तो यहाँ पे जो है जो लोहा यहाँ से ले जाया जाता था उससे उसकी क्या तलवारें बनाई जाती थी। तो आप सोच सकते हैं कि उस काल में देखिए कितना यातायात या फिर आपका जो भी व्यापार का कितना बड़ा मतलब डेवलपमेंट था कि झारखंड का लोहा कहाँ पे मिला पाया गया है, आपका मेसोपोटामिया में पाया गया है, ठीक है दोस्तों। आगे हम लोग देखते हैं क्या कि झारखंड में निर्मित लोहे को इस युग में मेसोपोटामिया तक भेजा जाता था, जहां दमिश्क में इस लोहे से तलवार का निर्माण किया जाता था। और सिंधु घाटी सभ्यता का काल या हड़प्पा सभ्यता का काल भी इसको बोला जाता है, ठीक है दोस्तों, क्योंकि 2000 से 1000 के ईसा पूर्व के बीच में ये है। नेक्स्ट अब आगे हम लोग देखते हैं, देखिए अब हम लोग यहाँ पर जितना था प्राग ऐतिहासिक काल के बारे में पढ़े थे, ठीक है दोस्तों, किसके बारे में पढ़े थे, प्राग ऐतिहासिक काल के बारे में यहाँ पे हम लोग पढ़े थे। अब हम लोग किसके बारे में पढ़ेंगे, ऐतिहासिक काल के बारे में। ये अभी तक जितना हम लोग पढ़े हैं इसका कोई लिखित स्रोत नहीं है, ये अवशेष प्राप्त हुए हैं और उस अवशेष का क्या हुआ था, सी फोर्टीन कार्बन डेटिंग के द्वारा क्या हुआ था, उससे अनुमान लगाया गया है कि ये इतने साल पुराने हैं, तो उस दरमियान क्या क्या हुआ होगा, ये इतिहासकार या पुरातत्वविद जो हैं उनके द्वारा अनुमान लगा के उसको लिखा गया। अब हम लोग देखेंगे जो लिखित साक्ष्य है, ठीक है दोस्तों, क्या लिखित साक्ष्य जिसके लिए ग्रंथ है, शिलालेख है, अभिलेख है, ठीक है, ताम्रपत्र में जैसे लिखा हुआ है, ठीक है, तो लिखित साक्ष्य के रूप में ग्रंथ हैं, तो ये सब चीज़ों में जो चीज़ लिखा हुआ है उससे जो हम लोग को जानकारी मिलती है तो उससे संदर्भ में हम लोग देखेंगे, ठीक है। और ये भी तो आपका क्या होमोसेपियंस के बाद का, होमोसेपियंस के बाद का जो भी लिखित स्रोत है उसमें क्या है, मानव जाति कैसे आगे बढ़ा, किन किन चीज़ों का आविष्कार हुआ, खोज हुआ, तो इन, इसके संदर्भ में इसमें हम लोग पढ़ेंगे ऐतिहासिक काल में, ठीक है। तो ये देखिए ये भी आपका क्या है, दस लाख वर्ष पूर्व से लेके से आपका अभी वर्तमान तक का, ठीक है। तो इसमें देखिए ऐतिहासिक काल को भी दो भाग में बांटा गया है, ठीक है। एक हो गया आपका क्या, वैदिक काल में, ठीक है, और एक हो गया आपका 600 ईसा पूर्व से लेकर आज तक, ठीक है। अब वैदिक काल में देखिए, वैदिक काल का प्रारंभ कब होता है, जब सिंधु घाटी सभ्यता खत्म हो जाता है तब वैदिक काल आता है, ठीक है। तो आपका कब वैदिक काल को दो भागों में बांटा गया। देखिए वैसे वैदिक काल का जो है आपका 1500 ईसा पूर्व से लेकर 600 ईसा पूर्व है, ठीक है। इसमें आपका क्या आता है, वैदिक काल में एक हो गया ऋग्वैदिक काल 1500 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व तक, ठीक है। उसके बाद आता है उत्तर वैदिक काल। अब देखिए 1500 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व के बीच में झारखंड के संदर्भ में कुछ चीज़ें यहाँ पे लिखित रूप से नहीं पाई गई हैं, इसलिए यहाँ पे ऐसा है। और ऐसा नहीं है कि देखिए दूसरे संदर्भ में यहाँ पे लिखित चीज़ें पाई गई हैं, ठीक है, लेकिन झारखंड के संदर्भ में नहीं पाई गई, इसलिए इसको हम लोग नहीं पढ़ेंगे। उत्तर वैदिक काल में हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि ये इसका कार्यकाल कितना है, 1000 ईसा पूर्व से लेकर आपका 600 ईसा पूर्व तक है, ठीक है। इसमें हम लोग देखेंगे कि 800 ईसा पूर्व में जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर कौन थे, पारसनाथ थे, ठीक है, का निर्माण गिरिडीह के पारसनाथ पहाड़ी पर हुआ है। तो पारसनाथ के नाम से ही इनका जो पहाड़ी का नाम क्या पड़ा है, पारसनाथ पड़ा है, ठीक है ना। उसके बाद देखते हैं कि झारखंड में मुंडाओं का प्रवेश भी हुआ है, ठीक है। देखिए एक हमारे प्रोफेसर हैं जिन्होंने पुस्तक लिखी है, और एस सी रॉय, उनके द्वारा मानना है कि झारखंड में मुंडाओं का प्रवेश 600 ईसा पूर्व के आसपास हुआ था, ठीक है। और असुरों और उसके बाद जैसे मुंडा लोग झारखंड में प्रवेश किए, इससे पहले यहाँ पे कौन लोग रहते थे, असुर लोग रहते थे, ठीक है। अब यहाँ पे मुंडा लोग आके रहने लगे तो असुर लोग को दिक्कत होने लगा, इनके संसाधनों पे ये लोग कब्जा करने लगे, तो इससे में क्या हो गया, असुरों और मुंडाओं का संघर्ष हो गया रहने के लिए। और बाद में फिर क्या हुआ है कि मुंडाओं ने असुरों को अपदस्थ कर दिया, असुर लोग भाग गए, वो लोग पहाड़ी वगैरह में रहने लगे। इस वजह से आज के डेट में जो है असुर जनजाति के लोग जो हैं वो कम पाए जाते हैं और क्या बोलते हैं कि प्रिमिटिव जनजाति में आते हैं, यानी आदिम जनजाति में ये पाए जाते हैं, ठीक है। तो मुंडाओं का ये लोग है उस टाइम में संघर्ष हुआ था। उसके बाद हम लोग देखते हैं कि यहाँ पे जो मुंडाओं हैं उनकी एक लोक कथा है सोसो बोंगा, ठीक है। तो इनके बारे में देखिए, मुंडाओं के बारे में बहुत सारी कथाएँ प्रचलित है, ठीक है दोस्तों। मुंडाओं के बारे में बहुत सारी कथाएँ जो हैं प्रचलित हैं। उसमें बोला कि जो है सोसो बोंगा एक लोक कथा है ये लोग का, जिसमें इस जनजाति के बारे में, इनकी परंपरा के बारे में और इनका विकास क्रम कैसे डेवलपमेंट हुआ है मुंडा जनजाति के लोगों का, इसके बारे में यहाँ पे प्रकाश डाला गया, यानी जानकारी मिलती है। ये मतलब एक कहानी ऐसा है कि मुंडा लोग जैसे झारखंड प्रवेश करता है तो फिर यहाँ पे वो लोग को जैसे ये लोग का मुंडा के बारे में पहले बताए थे कि एक रीता मुंडा थे जिसको रीशा मुंडा भी बोलते हैं, ठीक है। सुतिया पावन को अपना ये नायक चुना था और सुतिया नागखंड की स्थापना की थी। यानी बहुत सालों तक यहाँ पे मुंडा राज चला था। 600 ईसा पूर्व में ये लोग यहाँ पे आया था, असुरों को भगाकर फिर ये लोगों ने मुंडा राज यहाँ पे स्थापित किया। और फिर मुंडा राज स्थापित करने के बाद फिर नागवंशी जो नागवंश थे उनको फिर हस्तांतरित कर दिया, अपदस्थ नहीं किया था, यानी कि नागवंश ये लोग को हटाया नहीं, ये लोग खुद अपने से हस्तांतरित कर दिया था नागवंश को, ठीक है। तो इन तो यहाँ पे ये जो है आपका उत्तर वैदिक काल में देखेंगे क्या असुरों और मुंडाओं का संघर्ष हुआ था। उसके बाद हम लोग देखते हैं क्या कि 250 ईसा पूर्व में अशोक के शिलालेख में झारखंड शब्द को आटव या अटावी बताया गया है। ठीक है दोस्तों, झारखंड शब्द को क्या बताया गया, आटव या अटावी बताया गया था। और बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए यहाँ पे रक्षित को भेजा गया था। ठीक है, बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए किसको भेजा गया था, रक्षित को भेजा गया था। अब देखिए 200 ईस्वी, दोस्तों यहाँ पे देखिए 200 ईस्वी, ईसा पूर्व नहीं, 200 ईस्वी तक उरांव जो है झारखंड में आ चुके थे। असुर लोग कब आया था, 4000 ईसा पूर्व के आसपास। आपका मुंडा कब आया, 600 ईसा पूर्व के आसपास। और आपका जो कि उरांव कब आया था, 200 ईस्वी के आसपास। ठीक है दोस्तों, और इन लोगों का सबका जो है क्षेत्र कहाँ पे है, रांची, लोहरदगा, गुमला, आपका फिर हो गया इधर पलामू वाला जो क्षेत्र है, यही वाला क्षेत्र है, ये लोग मतलब पाया जाता है इस सब क्षेत्र में। इसके बाद हम लोग देखते हैं यहाँ पे 600 ईसा पूर्व तक हम लोग देख चुके हैं। 600 ईसा पूर्व से आज तक में हम लोग देखते हैं झारखंड के संदर्भ में क्या जो उनका कालक्रम है। तो देखिए 600 ईसा पूर्व से लेकर 1206 ईसा पूर्व तक, ठीक है, यानी कि जब तक यहाँ पे मुसलमानों का द्वारा शासन वगैरह नहीं स्टार्ट किया गया था, यानी कि मुस्लिम का जो आए थे उधर से आक्रमणकारी, तो बहुत लोग जो आक्रमण करके यहाँ से चले गए। लेकिन उसके बाद आपका क्या हुआ कि 1206 में गुलाम वंश की स्थापना हुई थी, कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी। तो उससे पहले का जो झारखंड रहा, यानी कि जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, प्राचीन झारखंड बोलेंगे, जिसमें असुरों से मुंडाओं का संघर्ष को देखने को मिलेगा। बौद्ध धर्म और जैन धर्म का प्रचार प्रसार जो है यहाँ पे हुआ था, ठीक है। उसके बाद मुंडा राजवंश, यानी कि बिरसा मुंडा के द्वारा सुतिया पहान को सुतिया नागखंड की स्थापना करवाया गया था यहाँ पे। फिर उसके बाद देखेंगे कि इन लोगों ने हस्तांतरित कर दिया था किसको, नागवंश को, ठीक है, फनी मुकुट राय को, जिससे नागवंश की स्थापना हुई। फिर रक्सेल हो गया आपका, इधर पलामू साइड में सिंह वंश हो गया, इधर सिंहभूम साइड में आदि का उदय भी इसी में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। फिर आपका 1206 से लेकर सत्रह सौ पैंसठ तक हम लोग देखेंगे मध्यकालीन झारखंड, जिसमें हम लोग देखेंगे क्या दिल्ली सल्तनत, ठीक है दोस्तों, जिसमें दिल्ली सल्तनत में अंतर्गत हम लोग को कौन कौन सा आ जाता है, गुलाम वंश आ जाता है, खिलजी वंश, तुगलक वंश, फिर आपका लोधी हो गया, सैयद वंश हो गया। तो उसमें झारखंड पे क्या इम्पैक्ट पड़ा, क्या प्रभाव पड़ा उन लोगों के शासनकाल में, उन चीज़ों के बारे में जानकारी लेंगे। फिर मुगल साम्राज्य के दौरान झारखंड, ठीक है, यानी बाबर हो गया, जहांगीर हो गया, अकबर हो गया, उस दौरान झारखंड में क्या असर पड़ा, इन चीज़ों के बारे में भी हम लोग आगे पढ़ेंगे। उसके बाद देखते हैं सत्रह सौ पैंसठ से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस, सत्रह सौ पैंसठ से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच में इसको हम लोग बोलेंगे आधुनिक भारत, झारखंड, आधुनिक झारखंड बोला जाता है, जिसमें हम लोग देखेंगे कि झारखंड में अंग्रेज़ों का प्रवेश हुआ और कैसे जनजातीय विद्रोह वगैरह जो है यहाँ के ज़मीन वगैरह को लूटने लगा अंग्रेज़ों लोग, तो जनजातियों ने कैसे विद्रोह कर दिया, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हम लोग आधुनिक झारखंड यानी सत्रह सौ पैंसठ से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच में पढ़ेंगे, ठीक है। फिर उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर दो हज़ार के बीच में हम लोग देखेंगे स्वतंत्रता यानी स्वतंत्रता प्राप्त झारखंड, यानी कि भारत जब आज़ाद हो गया अंग्रेज़ों से, उसके बाद झारखंड का क्या स्वरूप था। तो इस दरमियान हम लोग देखेंगे क्या कि झारखंड जो है अपना अस्तित्व का लड़ाई लड़ने लगा, यानी कि एक अलग पृथक राज्य की मांग होने लगी, झारखंड निर्माण का बात चलने लगा, ठीक है। और इससे संबंधित कौन कौन सी पार्टियाँ, यानी कि जो राजनीतिक पार्टियाँ थी, कमेटियाँ थी, कौन कौन सी कमेटियाँ थी और क्या क्या आंदोलन हुए हैं, उसके संदर्भ में हम लोग पढ़ाई करेंगे। जैसे आपका झारखंड पार्टी की, यूनाइटेड झारखंड पार्टी की स्थापना हुई थी, सोना संथाल समाज की स्थापना हुई थी, आपका जाके आसू की स्थापना हुई, झामुमो की स्थापना हुई, तो उसके संदर्भ में हम लोग देखेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद जब भारत झारखंड आपका एक पृथक राज्य बन गया पंद्रह नवंबर दो हज़ार ईस्वी को से लेकर अब तक, ठीक है। पृथक राज्य झारखंड के बारे में हम लोग पढ़ेंगे इसमें कि झारखंड की जब सरकार बनी अलग से तो झारखंड सरकार के द्वारा कौन-कौन सी जो है राजनीतिक, भौगोलिक, सामाजिक और धार्मिक व्यवस्था अपनाए गए, ठीक है। और साथ ही साथ कौन-कौन सी आपकी नीतियाँ, ठीक है दोस्तों, कौन-कौन सी नीतियाँ यानी योजनाएं वगैरह यहाँ के झारखंड की जनता के लिए क्या-क्या कौन-कौन सी योजनाएं लॉन्च की गई, उसके संदर्भ में हम लोग पढ़ाई करेंगे, ठीक है। दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें तथा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और जिन्होंने हमारे चैनल Study4Goals को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल Study4Goals को सब्सक्राइब कर लें। और साथ ही मैं बता दूं कि झारखंड ज्योग्राफी जिन्होंने अभी तक नहीं किया है वो झारखंड ज्योग्राफी जाके पढ़ लें। आपका यूट्यूब पे सारे जगह पे, मतलब V.K Mandal करके या फिर Study4Goals ज्योग्राफी आप सर्च करके अगर मारिएगा तो आपको वहाँ पे सारा चीज़ें आ जाएंगी। उसको पढ़ने के बाद आपको जब हिस्ट्री पढ़िएगा तो आपको हर चीज़ें मतलब ए टू जेड जो है कौन कौन चीज़ें कहाँ पे व्यवस्थित है सब चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी, ठीक है। तो अभी के लिए जय हिंद, जय भारत।